तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल एस एम आई आई पे। दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा एक Multibagger stock की जिसने अपने निवेशकों को मालामाल किया हुआ है। आज भी इसमें ब्रेकआउट आ। जी हम बात करेंगे एनबीसी इंडिया की। दोस्तों that is NBCC India, ये स्टॉक जो है 97.45 की प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और आज इसमें 3.69 परसेंट की रैली देखने को मिली है। यदि वन ईयर का डाटा देखो तो ये स्टॉक अपने निवेशकों का पैसा जो है वो डबल से भी ज़्यादा कर चुका है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से इस स्टॉक में एक कंसोलिडेशन देखने को मिल रही है। ये देख सकते हो इस पार्ट में ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है। तो क्या आने वाले स्टॉक दिनों में इस स्टॉक में तेज़ी होगी जहाँ गिरावट होगी, इस पे आज हम चर्चा करेंगे, इसके Financial results भी देखेंगे। लेकिन नए आए हो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों सबसे पहले इसके रेवेन्यू का डाटा देखो। कंपनी का जो रेवेन्यू है 2.12 के करोड़ है, यहाँ पे 10 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है in the June quarter. Net income देखें तो 104 करोड़ है, यहाँ पे 39 परसेंट की ग्रोथ है। ईपीएस देखें तो 39 परसेंट की ग्रोथ है। नेट प्रॉफिट मार्जिन भी 25 परसेंट के हिसाब से बढ़ गए हैं। तो ओवरऑल नंबर पॉजिटिव हैं। अब इसकी वैल्यूएशन का डाटा देखेंगे और उससे पहले दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो Multibagger stock पे एक्सपर्ट की राय भी आ रही है। उस पे आज हम चर्चा कर लेते हैं कि एक्सपर्ट इस स्टॉक पे क्या राय देते दे रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक्सपर्ट की राय आ रही है और जो एक्सपर्ट हैं डिफरेंट टाइप दोस्तों एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने अपनी इस पे जो है सलाह दी है। NBCC India limited company में शॉर्ट टर्म निवेश लाभदायक नहीं हो सकता है, ये आपको समझना है दोस्तों। लेकिन एक्सपर्ट ने कहा है कि यह शेयर लॉन्ग टर्म में बहुत ही लाभदायक हो सकता है। उन्होंने कहा है कि NBCC India limited company share के लिए जो सपोर्ट जोन काफ़ी अहम है, 85 का सपोर्ट है और आज भी इस स्टॉक में एक ब्रेकआउट हो सकता है। तो शॉर्ट टर्म में उतराव चढ़ाव रह सकता है, जैसे आज बहुत ही बड़ी तेज़ी आई है फिर यहाँ पे गिरावट भी आ सकती है। लेकिन लॉन्ग टर्म में दोस्तों जैसे पहले भी इस स्टॉक ने अपने निवेशकों को जो अच्छे returns दिए हैं, तो इसी तरह आने वाले दिनों में भी ये स्टॉक Multibagger returns दे सकता है। जैसे हमने पहले ही बताया, एक साल में नियरली 110 परसेंट और फाइव इयर्स में भी आप देख सकते हो ये हंड्रेड एंड सेवनटीन परसेंट एक साल में है और फाइव इयर्स में देखो two hundred eighty nine percent के returns हैं। तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, हम यही करेंगे दोस्तों, इसको अकमुलेट करो, लॉन्ग टर्म के लिए अकमुलेट करो, तो ये जो स्टॉक है आपको Multibagger returns दे सकता है। Thanks again.